जोस्तों आप देख रहे हैं यूटूब चैनल किसान जानकारी किसान आप देखेंगे आपको बताएंगे किस तरह से डाली जाती है ये देखिए विक्स उपर है जो कि कितने 70 ml ली गई है इस पंप में इसमें डाला जाएगा ये देखिए ये डाल दिया है और मैं कहना यानि क्रोस करें क्रोस करें ये देखिए पटेला को डालेंगे 70 ml 25 लीटर का जो पंप है आप देख रहे होंगे 25 लीटर लिखा हुआ इसमें ये 25 लीटर लिखा हुआ है 25 लीटर के में 100 ml कचड़े की दबा की जाएगी जिसमें से दो अलग-अलग फोर्मूले वाली दबा ईशने की है ये लेंगए 30 ml लेंगे ये पटेला को 30 ml लिया जा रहा है और 25 लीटर के ड्रम में डाला जा रहा है वक्रोस करें ताकि आ हैटर रजल्ट मिले ज्यादा खर्चा ना करें किसान और इल्ली की जो दबा है 10 EC लेकर डाला है कितना 20 ml इसे डाला गया है इसी में इसके बाद मैं कहना चाहूंगा दोस्तों चिप को जरूर डालें क्योंकि ये स्वेविन की पत्ती पर फैलाता कचड़े की पत्ती पर भी फैलाता अच्छा वहतर असर करती है अग अगर चिप को लब्द नहीं है तो निर्मा का यूज करिए देखिए चिप को डाल दी गई है जे देखिए इस तरह से घोल बनाया गया है उसमें पानी डाल देते हैं 25 लीटर पूरा कर देते हैं इस तरह से पूरा किया जाएगा आप देखिए पानी डाल कर 25 लीटर पूरा भर दिया गया है और आप इस दबाई को डालेंगे उसमें डालने के बाद में एक या तो डंडी हो या पर जो आप डाल रहा है उसका इनोजल हो उसके द्वारा इसे थोड़ा सा गुमाए ताकि दबा थोड़ी सी मिल जाए इस तरह से गुमाए और गुमाने के बाद इसको पेक करने के बाद इस तरह से दबाई को डाला जाता है आप देख रहे होंगे कि पंप द्वारा डाली जा रही है दबाई को थोड़ा सा मैं कहना चाहूंगा कि आप कि रोज करकर ही दबाई डालें आपको इसका रजेल्ट भी बताएंगे चार-पांच दिनों में इसका रजेल्ट आएगा इस तरह से दबाई को डाला जाएगा आप देख सकते हैं मैं कहना चाहूंगा किलोवीन की डिपी के अलावा आप क्रोस करें यहां पर अपने मैं किसी कंपनी का प्रचार नहीं करना चाहूंगा लेकिन यह कहना चाहूंगा अलग-अलग फोर्मूला है एक विक्स उपर है और पटेला है इसको क्रोस किया गया है और दोस्तो इसी प्रकार की हम वीडियो आगे डालते रहेंगे इस चैनल को सब्क्राइब करें और लाइक का वटन जरूर दबाएं दोस्तो और आने वाले समय में हम इसी तरह की आपको बताते रहेंगे कि ज़्यादा पेंसा खर्चा ना करें कुछ केमिकल होते हैं उनका जूजना करें ताकि ज्यादा पेमिंट देना पड़े कच्ड़ा मनना चाहिए और नुस्कान नहीं होना चाहिए वास धन्यवाद दोस्तों